अगर लाइफ में ना कुछ एक्स्ट्रा मिल जाए तो उसकी खुशी अलग होती है, जैसे चाय के साथ एक्स्ट्रा बिस्किट,
गोलगप्पे के साथ एक्स्ट्रा सूखी पूरी।
आलू पराठा के साथ एक्स्ट्रा मक्खन।
और फरवरी में गवर्नमेंट एस्पिरेंट के प्रिपरेशन के लिए एक एक्स्ट्रा दिन यहां सभी गवर्नमेंट एग्जाम की सुपर कोचिंग पर मिल रहा है अप टू नब्बे परसेंट ऑफ। इतना ही नहीं, फाइनल सिलेक्शन होने पर पाइए हंड्रेड परसेंट रिफंड। अगर
Hello everyone, hello everyone, good afternoon everybody. Am I am audible to each and everyone? Good evening everybody. Am I audible to each and everyone? Is audibility absolutely fine? We are live now. This is Mohit here and welcome to the testbook guys. सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, बस कंफर्मेशन देंगे। सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, बस कंफर्मेशन दो यार। Is audibility absolutely fine to each and everyone? India के बेस्ट जेई वाला exam S S C J E R R B J E, इसका आगाज हम लोगों ने ऑलरेडी कर दिया है। हर दिन हम एक सब्जेक्ट के साथ मिलते हैं और आज हमारे आगाज का इकतालीस यानी कि इकतालीस से लेकर बयालीस है ना, आज हमारे आगाज का इकतालीसवां दिन है। तो एक बार सेशन को सभी बच्चे शेयर एंड लाइक कर देंगे so that we will start a fantastic session everyone. और अगर इस तरीके का झटका आता है तो परेशान मत होइएगा गाइस, ठीक है, किसी है ना, इस तरीके का झटका आता है तो परेशान मत होइएगा, ठीक है, किसी कारण से वो सही हो जाता है दो से तीन मिनट के अंदर, तो आप लोग को ऐसा घबराने की जरूरत नहीं। I hope कि अब आपको वापस ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। एक बार सेशन को शेयर कर देंगे सभी बच्चे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the test use. अच्छा, आज हमारा मेजरमेंट का टॉपिक है तो यहां पर मेजरमेंट के रिलेटेड देखेंगे चीजों को। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the test used to locate high resistance fault in low resistance conductor circuit will be. एक निम्न प्रतिरोध वाले चालक, क्लियर, परिपथ में उच्च प्रतिरोध त्रुटियों का पता लगाने के लिए कौन से परीक्षण का प्रयोग किया जाता है? जो इस टेस्ट को हम यूज करते हैं लोकेट करने के लिए, किस चीज को लोकेट करने के लिए? तो हम लोग लोकेट करते हैं एक हाई रेजिस्टेंस फॉल्ट्स को इन लो रेजिस्टेंस कंडक्टर के अंदर। तो एक हाई रेजिस्टेंस फॉल्ट को लो रेजिस्टेंस कंडक्टर के अंदर हम लोग क्या बेसिकली करते हैं। अच्छा, एक बच्चा बोल रहा है कि सर पूरा हफ्ते रहेगा क्या? ये वाला फॉल्ट आज दूसरे दिन आया है, है ना, ये वाला फॉल्ट आज दो मतलब दूसरी बार आया है, it is not every every day, है ना बेटा, तो एक एक आध दिन चलता है यार। चलिए चलिए, और एक बार सभी लोग बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा यार, आप लोग इतना तो कर ही सकते हो यार। अब ऐसी कोई चीज हो जाती है जो कि आपके और मेरे हाथ में नहीं हो तो उसमें क्या ही कर सकता है कोई, नहीं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं ना, कोई चीज ऐसी कभी हो जाती है तो ऐसा घबराने की जरूरत नहीं है, है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए, the test used to locate high resistance fault in low resistance conductor will be. तो बेटा एक हाई रेजिस्टेंस फॉल्ट को एक लो रेजिस्टेंस कंडक्टर के अंदर जब हम लोग यूज करते हैं, इसको बेसिकली हम लोग बोलते हैं मर्रे लूप टेस्ट। क्या बोला जाता है इसको प्यार से? मर्रे लूप टेस्ट बोला जाता है। इसको प्यार से क्या बोलते हैं हम लोग? मर्रे लूप टेस्ट बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। Next, एक पचास हर्ट्ज का एसी वोल्टेज है जब हम उसको मेजर करते हैं, एक पचास हर्ट्ज का एसी वोल्टेज है जब हम उसको मेजर करते हैं एक मूविंग आयरन वोल्टमीटर से और एक rectifier type AC voltmeter से connected in parallel. If the meter reading are V one and V two and a meter are free from calibration, then form factor of A C voltage may be estimated as। आपसे क्या सवाल बोला गया है? एक पचास हर्ट्ज का मूविंग आयरन वोल्टमीटर है, सुनते जाइएगा, क्लियर। एक पचास हर्ट्ज का मूविंग आयरन वोल्टमीटर है। मूविंग आयरन वोल्टमीटर वो होता है जो एसी डीसी दोनों पढ़ सकता है। तो एक पचास हर्ट्ज का मूविंग आयरन वोल्टमीटर है और एक रेक्टिफायर टाइप का इंस्ट्रूमेंट है, एसी वोल्टमीटर है। जब हम इन दोनों को पैरेलली में कनेक्ट करते हैं और मीटर हमारा रीड करता है we one और we to, तो आपको बताना है फॉर्म फैक्टर की वैल्यू कितनी होगी एसी वोल्टेज की। अब सबसे पहले आप मुझे बताइए फॉर्म फैक्टर होता क्या है। फॉर्म फैक्टर के बारे में अगर आप मुझसे बोलोगे तो फॉर्म फैक्टर बेसिकली आपका क्या होता है, R M S value divided by average value, इसी को फॉर्म फैक्टर बोलते हैं। चलिए बताइए अब मूविंग आयरन ने क्या पढ़ा और इसने क्या पढ़ा। एवरीवन जल्दी। आज testbook टी शर्ट कहाँ गई? अरे यार उसकी उसकी एक दास्तान अलग है, वो मैं आपको बता दूंगा, है ना, फिर कभी। अभी आप लोग पढ़ाई कर लो, ठीक है, उसकी दास्तान मैं आपको बता दूंगा। जल्दी बताओ क्या होगा यार इस क्वेश्चन का आंसर। और कुछ बच्चों ने शायद नानी के घर चले गए, उन्होंने पढ़ना वढ़ना छोड़ दिया, ठीक है, उन्होंने पढ़ना वढ़ना छोड़ दिया, तो कुछ बच्चे नानी के यहाँ जा चुके होंगे, उन्होंने पढ़ना वगैरह छोड़ दिया होगा, है ना। तो उनको यही बताना चाहता हूँ, साल दो हज़ार चौबीस उसके बाद भी सोच रहे हो कि पढ़ना छोड़ दिया तो फिर तो क्या ही बोल सकता है कोई, ठीक है। चलिए बेटा, फॉर्म फैक्टर होता है R M S value upon average value. अब नॉर्मली अगर हम बात करते हैं तो आपका मूविंग आयरन बाय डिफॉल्ट जिस वैल्यू को पढ़ता है वो अपने आप में एक आरएमएस वैल्यू को ही पढ़ता है, लेकिन आपका रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट जो है वो बेसिकली जिस वैल्यू को पढ़ता है, तो रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट में एक पीएमएमसी लगाया जाता है, और जब रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट में एक पीएमएमसी लगाया जाता है तो जो कुछ भी वो पढ़ने वाला है वो एवरेज होता है। लेकिन एक रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट को कैलिब्रेट जो किया जाता है वो आरएमएस के टर्म्स में किया जाता है। आज इन्होंने कैलिब्रेशन के बारे में बोल दिया, ठीक है, कि ये सारे इंस्ट्रूमेंट फ्री हैं कैलिब्रेशन एरर से, और जब ये सारे इंस्ट्रूमेंट फ्री हो गए कैलिब्रेशन एरर से तो बेटा जो फॉर्म फैक्टर है आपका वो क्या हो जाएगा, V one by V two. आप बोलोगे सर समझे नहीं, आप ही मुझे बताइए फॉर्म फैक्टर क्या होता है। फॉर्म फैक्टर मतलब होता है R M S value divide by average value, ये होता है। अब मूविंग आयरन की रीडिंग we one है, मूविंग आयरन हम सब जानते हैं कि वो आरएमएस ही पड़ेगा। अगर मैं बात करता हूं रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट की, तो रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट जो होता है वो एवरेज वैल्यू तो पड़ता है क्योंकि उसमें पीएमएमसी लगा रहता है, लेकिन साथ ही साथ रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट के बारे में एक बात और याद रखिएगा, ये एवरेज वैल्यू तो पड़ता ही पड़ता है, लेकिन रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो बेसिकली कैलिब्रेट किया जाता है इन टर्म्स ऑफ आरएमएस। अब calibrate in terms of R M S अगर हम इसको कर रहे हैं, कैलिब्रेट अगर हम इनको इन टर्म्स ऑफ आरएमएस कर रहे हैं, लेकिन उसने पहले ही बोला it is free from any calibration error, तो हमें कोई दिक्कत नहीं, हम डायरेक्टली लिख देंगे कि भाई तू ही एवरेज पड़ेगा, तो V one by V two ही हमारा क्या कहलाता है, फॉर्म फैक्टर कहलाता है, ध्यान रखिएगा। इस क्वेश्चन को करेंगे एक बहुत ही प्यारे तरीके से।
यहां पे देखोगे एक सौ दस ऑब्लिक हंड्रेड वोल्ट का पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है, इसको यूज किया जाता है अलोंग विथ अ वोल्ट मीटर जिसकी रीडिंग चौबीस दशमलव पांच है। Find the value of high voltage to be measured. तो हाई वोल्टेज की वैल्यू कितनी हो जाएगी? सवाल यहां पर यह है कि भाई एक आपके पास विभव परिणामित्र है यानी कि पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है, और अगर आपके पास एक पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है और आप देखोगे यहां पर ये रहा वो पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, इस पोटेंशियल ट्रांसफार्मर में वो ये बोलता है कि यहां पर भाई मैंने एक वोल्ट मीटर लगा दिया है। चलिए भैया, ये वोल्ट मीटर जो है वो साढ़े चौबीस वोल्ट के बारे में पढ़ने का काम करता है। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं वोल्ट मीटर के अंदर, तो आप देखोगे पोटेंशियल ट्रांसफार्मर की ये रेटिंग देके रखी हुई है, यानी कि एक सौ दस ऑब्लिक सौ वोल्ट का वोल्ट वोल्ट हमारा ट्रांसफार्मर है। अब आपसे वो ये पूछ रहा है कि हाई वोल्टेज साइड वोल्टेज कितना होगा, तो भाई ये वाली साइड हाई वोल्टेज है तो इस तरफ वोल्टेज कितना हो जाएगा, सिंपल सी बात है, बताइए कितना हो जाएगा। तो बेटा V one upon V two जो है वो बेसिकली किसके बराबर होना चाहिए, एक सौ दस डिवाइडेड बाय हंड्रेड के बराबर, और इक्वल टू वहीं का वापस वोल्टेज निकालना है, मान लेता हूं वो x है और इधर का आज कितना है साढ़े चौबीस। अब यहां से x का वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा, एक सौ दस डिवाइडेड बाय हंड्रेड इंटू साढ़े चौबीस, तो कुल मिला के आंसर साढ़े चौबीस से तो ज्यादा ही आएगा। जब आंसर साढ़े चौबीस से ज्यादा आएगा तो ये दोनों तो हो नहीं सकते, इन दोनों को कैलकुलेट करना है, तो बता दीजिए कितना निकल के आ जाएगा। तो वन पॉइंट वन को मल्टीप्लाई करेंगे साढ़े चौबीस में, बेटा वन पॉइंट वन साढ़े चौबीस में मल्टीप्लाई करने का मतलब है साढ़े चौबीस का दस परसेंट बढ़ा दो, यानी कि साढ़े चौबीस के अंदर आप लोग कितना मल्टीप्लाई कितना कर दो, टू पॉइंट फोर फाइव को क्या कर दो, ऐड कर दो, तो भाई ये कितना आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा two six nine five. The correct answer of this question is perfectly two six nine five volt. The correct answer of this question is two six nine five. बहुत ही प्यारा सवाल है, इसको एकदम करेंगे, बहुत तेजी में करेंगे, एकदम गलती होने का कोई चांस नहीं लेना है, गलती होने का कोई भी चांस नहीं लेना है। इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे एवरीवन फास्ट, जल्दी चलिए। तो यहां पे देखोगे एक डिफ्लेक्शन एंगल है पॉइंटर का, एक आइडियल मूविंग आयरन एमीटर का, एक डिफ्लेक्शन एंगल है पॉइंटर का, आइडियल मूविंग आयरन एमीटर का, एक डिफ्लेक्शन एंगल है पॉइंटर का, एक आइडियल मूविंग आयरन एमीटर का, ठीक है। तो वो आपको देख रखा है बीस डिग्री, अगर वो एक एम्पियर डी सी पड़ता है तो। तो एक बात तो समझ में आ गई, एक चलित लोह प्रकार का मीटर है और अगर वो डीसी, वो डीसी एसी दोनों पढ़ सकता है, अगर वो एक एम्पियर का डीसी पड़ता है, अगर वो एक एम्पियर का डीसी अगर वो पड़ता है तो याद रखिएगा उसमें जो डिफ्लेक्शन मिलता है वो बीस डिग्री का मिलता है। आपसे बोला जा रहा है अगर एसी पढ़वाएंगे तो कितना डिफ्लेक्शन मिलेगा, सुनते जाइएगा मेरी बात को, एसी पढ़वाएंगे तो कितना डिफ्लेक्शन मिलेगा। मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट जो होता है इसके बारे में बताऊंगा, इसका जो थीटा होता है वो directly proportional to I square होता है, और जब इसका थीटा हमारा directly proportional to I square होता है तो यहां पर एक बात का ध्यान रख लीजिएगा, theta one upon theta two जो हमारा होता है ठीक है, वो बेसिकली हमारा I one upon I two square के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है। अब थीटा वन हमारा पहला वाला डिफ्लेक्टिंग एंगल है, थीटा टू के बारे में हमें मालूम नहीं। I one बता देता हूं मैं, तो I one हमारा वन एम्पियर है, लेकिन जब मैं आई टू के बारे में पढ़ने जाऊंगा तो आई टू बेसिकली मेरा एक ऐसा करंट हो जाएगा जो आप यहाँ पे देख सकते हो, बेसिकली वो क्या हो जाएगा तीन साइन ओमेगा टी। अब तीन साइन ओमेगा टी की अगर मैं बात करूं तो तीन साइन ओमेगा टी की मैं जब भी बात करने जाऊंगा बेसिकली, तो तीन साइन ओमेगा टी मतलब क्या, तो तीन साइन ओमेगा टी मतलब इसकी आर एम एस वैल्यू पड़ेगा। बेटा इसकी आर एम एस वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री बाय रूट टू का होल स्क्वायर। तो हमारा जो आंसर निकल के आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, nine by two into twenty degree, यानी कि कितना निकल के आ जाएगा, नाइंटी डिग्री निकल के आ जाएगा। The correct answer of this question is ninety degree. The correct answer of this question is ninety degree. एक दो सौ तीस वोल्ट का सिंगल फेज का एनर्जी मीटर है जिसका कांस्टेंट लोड करंट है बीस एम्पियर का, यू पी एफ पे काम करता है। अगर मेरी मीटर की जो डिस्क है वो रोटेट करती है, रिवॉल्व करती है तेईस सौ रिवॉल्यूशन दो घंटे में, तो मीटर का जो कांस्टेंट है वो कितना निकलेगा के आएगा। एक दो सौ तीस वोल्ट के एकल फेज वाले ऊर्जा मीटर में एकल शक्ति गुणांक पर स्थिर भार धारा दो बीस एम्पियर है। यदि मीटर डिस्क दो घंटे के दौरान तेईस सौ घूर्णन करता है तो मीटर का स्थिरांक यानी कि मीटर कांस्टेंट कितना होगा। चचा मीटर कांस्टेंट अगर आपको निकालना हो तो मीटर कांस्टेंट बेसिकली होता है बीटा। बीटा बेसिकली होता है हमारा kilo revolution per kilowatt hour. Beta क्या होता है हमारा, रेवोल्यूशन पर किलोवाट आवर, ये बेसिकली हमारा बीटा होता है। अब आप बात करते हैं यहाँ पे रिवॉल्यूशन की। रिवॉल्यूशन यहाँ पर मेंशन है कितना, तेईस सौ, तो तेईस सौ रिवॉल्यूशन यहाँ पर मेंशन है। किलोवाट आवर हमको निकालना है, किलोवाट आवर निकालना है तो किलोवाट निकालना पड़ेगा। किलोवाट के लिए वोल्टेज इनटू करंट करना पड़ेगा। तो बेटा वोल्टेज इनटू करंट कितना आ जाएगा, ये आ गया what, divided by करूंगा तो आ जाएगा थाउजेंड, ये आ गया कितना किलोवाट, और आवर की बात करूंगा तो दो निकल के आ जाएगा। क्लियरिटी है? Yes sir. अब इसके बाद की अगर मैं बात करने जाऊंगा तो आप देखोगे यहाँ पे तेईस सौ और ये हमारा कितना हो जाएगा इतना, ये ऊपर चला जाएगा यानी कि कितना हो जाएगा एक दो तीन चार डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा चार, और हजार डिवाइडेड बाय जब चार करने जाऊंगा तो मेरे हिसाब से हजार डिवाइड नहीं होगा, एक एक हजार डिवाइड बाय ढाई सौ के आसपास आएगा। हजार डिवाइडेड बाय चार करने जाऊंगा तो two fifty revolution per kilowatt, समझिए? Yes sir. चलिए next, null type recorder are dash recorder. एक शून्य प्रकार के रिकॉर्डर कैसे रिकॉर्डर होते हैं? एक शून्य प्रकार के रिकॉर्डर कैसे रिकॉर्डर होते हैं? एक शून्य प्रकार के रिकॉर्डर कैसे रिकॉर्डर होते हैं? जल्दी बोलेंगे, गलती मत करना, क्वेश्चन के अंदर एक भी पहले बता दिया है।
चलो तो गाइस यहां पे देखेंगे, और एक चीज वापस बोलूंगा बेटा, ये साल कर लो है ना, जीवन बन जाएगा, नहीं तो यकीन मानो कबूतर में और तुम्हारे अंदर कोई अंतर नहीं रह जाएगा। तुम भी उड़ते रहोगे, कबूतर भी उड़ता रहता है, फिर एक जगह जाके बैठ जाएगा, तुम भी एक जगह बैठ जाओगे जहां थक जाओगे, फिर उड़ोगे, फिर कबूतर उड़ेगा, है या नहीं? तो इसलिए बोलता हूं ये साल कर लो, निकल जाएगा पेपर। चलिए, Null type recorders are dash recorder. Null type recorder का मतलब समझो पहले तो क्या होता है। नल टाइप रिकॉर्डर का मतलब ये होता है, ये ऐसे रिकॉर्डर्स होते हैं जो शून्य पे काम करते हैं, यानी कि शून्य की तरह काम करते हैं। बाय डिफॉल्ट ये रिकॉर्डर हमारे क्लियर पोटेंशियोमेट्रिक टाइप के भी बन सकते हैं, ये हमारे ब्रिज टाइप में भी बन सकते हैं, ये हमारे एल वी डी टी में भी बन सकते हैं। आप इनको जैसा बनाना चाहो वैसे ये रिकॉर्डर हमारे बन जाएंगे, इसमें सच कोई दिक्कत नहीं है कि किसी भी तरीके का बने। What is the value of unknown capacitance C X and unknown resistance R S respectively in the circuit given below when no current flow through the detector? आपको बेटा यहाँ पे सवाल क्या है, सवाल आपके सामने यहाँ पर ये है, ठीक है। आपसे बोला जाता है सर्किट के अंदर कि यहां से किसी भी तरीके का कोई करंट फ्लो नहीं होता। यहां पे आप देखोगे ये D है, D मतलब क्या होता है, डिटेक्टर। यहां से किसी भी तरीके का कोई करंट फ्लो नहीं होता। यहां पर ये D क्या है, डिटेक्टर, और डिटेक्टर में किसी तरीके का कोई करंट फ्लो नहीं होता। लल्ला, तो ये क्या हो गया, ये ब्रिज हमारा क्या है, ये ब्रिज जो हमारा है वो बैलेंस्ड है। अगर यहां पर किसी भी तरीके का करंट फ्लो नहीं होता तो बाय डिफॉल्टेड मेरा ये जो ब्रिज है वो क्या है, बैलेंस। और अगर मेरा ब्रिज बैलेंस है तो ये इंटू ये इक्वल टू ये इंटू ये कर देंगे तो मजा आएगी कि नहीं आएगी? Yes sir. क्या आप मेरे साथ करने को रेडी हो क्या ये? चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो भाई बताओ ये ब्रिज साला कौन सा है बे? दो आर एक्स, ये ब्रिज कौन सा ब्रिज है? चलो यही बता दो ये ब्रिज कौन सा है, ये कौन सा ब्रिज है बताइए, ये कौन सा ब्रिज है? शेयरिंग ब्रिज है, हावड़ा ब्रिज है, कौन सा ब्रिज है ये? ये ब्रिज कौन सा है? गुड, कुछ बच्चे बोल रहे हैं शेयरिंग ब्रिज है, ठीक है ठीक है।
चल तो गाइस यहां पे बात करें यार, स्टूडेंट का कहना है सर ये शेयरिंग ब्रिज है, ठीक है। चलिए सोच लीजिएगा ये कौन सा ब्रिज है, उसके बाद अपन लोग इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले बेटा ये क्या लिखा है, इसको निकालना है, जिसको निकालना है उसको बगल में लिख लो, क्या, R X minus J upon omega C X, ठीक है, ओके सर। इसका टोटल इंपिडेंस को मान लेता हूं Z equal to अस्सी इंटू this, तो अस्सी को ऐसा का ऐसा लिखा रहने दो, और इसको क्या लिख दिया, माइनस का J upon omega C one, ऐसी सी वन नाम दे दिया मैंने इसका, इस कैपेसिटर का नाम मैंने ऐसे सी वन दे दिया, ठीक है। चलिए अब इधर देखो क्या होगा बेटा, एक चीज देखना यहां पर, यहां पर देख तेरे पास आर एक्स माइनस का J omega J upon omega C X जो लिखा है उसको ऐसा कैसे लिखे रहने दे, और बेटा Z को तू क्या लिख सकता है, वन बाय वाई लिख सकता है। Z को जब तू वन बाय वाई लिख सकता है तो ये हो जाएगा minus eighty upon omega C one J, और मल्टीप्लाई में इधर y आ जाएगा, इधर क्या पहुंच जाएगा तेरा y, तेरा इस तरफ पहुंच जाएगा। तो आप देखोगे यहां से क्या निकल के आ जाएगा, यहां से आप देखोगे जब तो ये आ जाएगा आर एक्स माइनस, और अगर हम बात करते हैं R X minus J upon omega C X should become equal to minus का eighty upon omega C one, और यहां पर आप देखोगे ये j होता है और y जो है वो कितना हो जाएगा, तो ये पैरेलल क्वांटिटी है, तो पैरेलल क्वांटिटी में मुझे लगता है आप लोग जाहिर सी बात है जानते हो कितना होता है बेटा, वन अपॉन are यानी कि one upon one sixty, one upon one sixty और one upon minus J upon omega C यानी कि plus times of J upon omega C, omega into C, और इसको नाम दे देता हूं ये वाले कैपेसिटर को सी टू। कैसा लगेगा? अच्छे लगेगा भाई, इसमें बुरी बात तो है नहीं। चलिए अब रियल पार्ट को रियल पार्ट से इक्वेट कर लीजिए, इमेजिनरी को इमेजिनरी से कर लीजिए। तो रियल पार्ट को जब रियल पार्ट से इक्वेट करने गए तो रियल पार्ट कहां होगा, ये माइनस जे वाला अंदर मल्टीप्लाई होगा, जे इंटू जे माइनस मिला के प्लस हो जाएगा, और प्लस हो जाएगा तो अस्सी हो जाएगा, ओमेगा से ओमेगा कैंसिल हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा और C two by C one हो जाएगा। याद रखना मैंने इसको सी टू माना है और याद रखना मैंने इसको क्या माना है, सी वन माना है। तो इसको बेटा मैंने सी टू माना है और इसको मैंने क्या माना है, सी वन माना है। ये आ गया, यस सर। अब यहां से तो बहुत सिंपल, ये बताइए क्या हो जाएगा, सी टू कितना है पच्चीस बाय बीस, तो ये कितना हो जाएगा बेटा अस्सी इंटू पच्चीस बटा बीस, पच्चीस बाय बीस हो जाएगा। अब यहां पर याद रखेंगे आर एक्स का वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा, पांच चौके बीस, पांच पंजे पच्चीस, यानी कि पांच बाय चार, पांच बाय चार यानी कि चार दूनी पांच दूनी दस, यानी कि हंड्रेड ओम के आसपास आना चाहिए, है ना, मेरे हिसाब से हंड्रेड ओम के आसपास आना चाहिए। अब आता है इमेजिनरी वाला, तो इमेजिनरी वाले को सॉल्व कर लेंगे, तो जिसमें आर एक्स हंड्रेड मिल रहा है, आर एक्स हंड्रेड नहीं मिल रहा भाई, कुछ और लफड़ा है कहीं, तो कुछ तो हुआ है रे बाबा। अस्सी into ticket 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 ticket, अस्सी into minus J upon omega C one. अच्छा ओके ओके ओके, मैंने उल्टा लिख दिया है ना, वही मेरे को लग रहा था कुछ तो मैंने गड़बड़ करी है। चलिए तो C two by C one है, सी टू ये लिखा था पहले से ही है ना, और सी वन आपका ये वाला है। ओके तो सी वन आपका ये वाला था, ये वाला वो सी वन था, तो ये हो जाएगा बेटा बीस बटा पच्चीस। वही मेरे को लग रहा है कुछ तो गड़बड़ करी है, बाकी सब बीस बटा पच्चीस। अब बीस बटा पच्चीस कितना हो जाएगा, वही चार बटा पांच है ना, तो एट फोर जा थर्टी, जो तीन सौ बीस बटा पांच है ना, तो तीन सौ बीस बटा पांच कितना हो जाएगा, तीन सौ बीस बटा पांच कितना हो जाएगा बेटा, फाइव सिक्स या थर्टी, कुछ गड़बड़ कर रहा हूं क्या मैं, फोर फाइव फोर जो ट्वेंटी, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जो फाइव और फाइव वन जो फाइव, फाइव सिक्स चार्ली सिक्सटीन फोर जो सिक्सटी फोर। करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा बेटा इसका, sixty four ohms. Correct answer कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर ओम। अब सिक्सटी फोर वाला ऑप्शन में देखते हैं क्या, yes correct answer of this question is sixty four ohms. ठीक है चलिए next, The range of moving coil instrument having meter resistance of six ohm is zero to fifty. Find the value of multiplying factor of the series resistance if its full scale deflection current is five ampere. अगर इसका फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट कितना हो जाए पांच एम्पियर, तो ऐसी सिचुएशन में आपको बताना है इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी। ऐसी सिचुएशन में आपको इसकी वैल्यू बताना है कितनी हो जाएगी। ऐसी सिचुएशन में आपको इसकी वैल्यू बतानी है कितनी हो जाएगी। जल्दी करो। ऐसी सिचुएशन में आपको इसकी वैल्यू बतानी है कि कितनी हो जाएगी। ऐसी सिचुएशन में आपको इसकी वैल्यू बतानी है कि कितनी हो जाएगी। जल्दी एवरीवन। नहीं दीपक भाई आपकी बात तो सही है, लेकिन मान ले अगर पहली बार कोई बच्चा ये क्लास देख रहा हो उसको कैसे समझ में आएगा, है ना, तो दोनों को लेकर चलना यार। ठीक है चल, तो यहां पे देखेंगे the range of moving coil, moving मतलब कॉइल मतलब बेटा पीएमएमसी की बात की जा रही है, ठीक है। तो जो रेंज एक मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट की having a meter resistance of six ohm is this, तो ये एक मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट की रेंज है हमारे पास, याद रखिएगा जीरो से लेकर के कितनी बेटा पचास। बहुत बढ़िया। अब आप देखोगे रेजिस्टेंस इतना है, तो आपको बताना है कि अगर मैं इससे चाहूं पचास एम्पियर नपवाना तो मुझे कितना सीरीज रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा। ये सवाल अब समझ में नहीं आया, इस सवाल में अब कुछ तो गलती हो गई। पूछिए कैसे। पहले ये बोल रहा था पचास वोल्ट का इसका स्केल है, ठीक है भाई, और रेजिस्टेंस कितना था बेटा मीटर का, रेजिस्टेंस कितना था मीटर का, तो रेजिस्टेंस मीटर का था छह ओम, रेजिस्टेंस मीटर का कितना था छह ओम। अब ये बोल रहा है find the value of multiplying factor of the series resistance if its full scale deflection is five ampere. ठीक है भैया, तो भाई अगर ये पहले पचास वोल्ट नापता था, सुनते जाइएगा मेरी बात, अगर ये पहले पचास वोल्ट नापता था, ठीक है, तो करंट कितना नापता था, पहले ये पचास वोल्ट नापता था तो बेटा करंट कितना नापता था, है ना, करंट कितना नापता था, कुछ गड़बड़ है क्या क्वेश्चन के अंदर यार। Range of moving coil instrument having a meter resistance of six ohm is this, तो पचास बाय छह कर दिया। Find the value of multiplying factor of the series resistance its full scale deflection current is five ampere. कुछ गड़बड़ है क्वेश्चन में, कुछ गड़बड़ है, ये सही है क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है, सही है, सही है, सही है, क्या सही है? पहले बोलता है पचास वोल्ट का स्केल है, तो पचास वोल्ट का स्केल है, छह ओम का रेजिस्टेंस है, मल्टीप्लायर रेजिस्टेंस आपसे पूछ रहा है, तो कोई नहीं, सिंपल क्वेश्चन है भाई। मल्टीप्लायर रेजिस्टेंस तुम अगर मुझसे पूछते हो, ठीक है, और तुम्हारे पास वोल्टेज की रेंज पचास है, तो भाई तुम्हारे पास पचास वोल्ट की रेंज है और तुम्हारे पास करंट पांच एम्पियर का है, तो तुम्हारा टोटल रेजिस्टेंस जो है वो दस ओम होना चाहिए, जिसमें से इंस्ट्रूमेंट का छह है, तो बचा हुआ कितना हुआ, चार हुआ, फिर तो हिसाब से चार आंसर आना चाहिए भाई। अगर टोटल रेंज इसकी पचास वोल्ट है, ठीक है, तो हमारा ये चार आना चाहिए। बट सर उसने हमसे रेजिस्टेंस नहीं पूछा, उसने आज क्या पूछा था, मल्टीप्लाइंग फैक्टर। क्या पूछा था भैया, मल्टीप्लाइंग फैक्टर पूछा था। अब मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होता है जरा उसको समझ लेते हैं भैया, ठीक है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर जरा क्या होता है उसको समझ लेते हैं। चलो अब आती है बात मल्टीप्लाइंग फैक्टर की। तो याद रखिएगा जब भी आपको बोला जाए है ना सीरीज रेजिस्टेंस की, तो वोल्टेज की रेटिंग बढ़ाने के लिए किया जाता है, और वोल्टेज की रेटिंग जब बढ़ाने के लिए किया जाता है तो याद रखिएगा मल्टीप्लाइंग फैक्टर आपका जो होता है वो होता है नया वोल्टेज डिवाइडेड बाय पुराना वोल्टेज। नया वोल्टेज डिवाइडेड बाय क्या होता है, पुराना वोल्टेज होता है। It is called a multiplying factor, ठीक है, it is called a multiplying factor. बहुत बढ़िया कुणाल भाई, लव you. चलिए तो यहां पे देखेंगे आप, ये होता है नया अपॉन पुराना। अब यहां पे देखेंगे जो मल्टीप्लायर रेजिस्टेंस होता है वो बेसिकली हमारा होता है, देखो यार मैं तो गेम खेलूंगा है ना, ऐसे ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी कराओ जल्दी जल्दी कराओ सौ क्वेश्चन करा दो हम घर जा रहे हैं, ऐसा नहीं, आराम से खेलना है, कहां गलती होती है क्या होता है वो सब कुछ को देखते हुए चलना है, ठीक है। चलिए, और मीटर का जो मल्टीप्लाइंग रेजिस्टेंस होता है वो N minus one into meter resistance होता है। मीटर रेजिस्टेंस तो मुझे पहले से पता था कि छह ओम है, अगर मुझे ये पता चल जाए तो मेरा काम हो जाएगा, लेकिन ये नहीं करना। अब मैं बताता हूं मल्टीप्लाइंग फैक्टर वास्तविकता में है क्या। भाई पहले क्या था, आपके पास करंट पांच एम्पियर की फ्लो होती थी, और जब आपके पास करंट पांच एम्पियर की फ्लो होती थी और आपका रेजिस्टेंस छह ओम था, इस वजह से है ना आई इंटू are के हिसाब से आप मात्र इंस्ट्रूमेंट से तीस वोल्ट नाप पा रहे थे। कितना नाप पा रहे थे? तीस वोल्ट। अब आपने क्या किया, एक सीरीज में रेजिस्टेंस लगाया हाई वैल्यू का, जिससे कि अब इंस्ट्रूमेंट जो है वो पचास वोल्ट नापने लग गया। तो नया वोल्टेज जो है बेसिकली वो हमारा कितना आएगा, पचास वोल्ट, और इंस्ट्रूमेंट का पुराना वोल्टेज कितना था, तीस वोल्ट। ऐसी सिचुएशन में अगर मैं बात करूंगा तो वन पॉइंट टू समथिंग हमारा आंसर आना चाहिए। The correct answer of this question is one point six seven, sorry the correct answer of this question is one point six seven. The correct answer of this question is one point six seven.
तो आज ये क्वेश्चन थोड़ा सा उल्टा है। मैक्सिमम टाइम जब आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है तो ये इधर बाद वा, पहले वाला डेटा पहले देते हैं, बाद वाला डेटा पूछते हैं। आज उन्होंने बाद वाला डेटा पहले दे करके पहले वाला डेटा पहले पूछा, ठीक है। चलिए next, potentiometer sensitivity can be decrease by, एक पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी को कैसे कम किया जाता है। एक जो जो बच्चे क्लास को रेगुलर लाइव नहीं देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि क्लास को रेगुलर लाइव देखना चालू कर दीजिए, ठीक है ना। कहीं ना कहीं आपके लिए बेहतर चीजें हो जाएंगी और बेहतर चीजें कर पाओगे, है ना। फरवरी चल रही है, ठीक है, फरवरी वैसे भी छोटी होती है, है ना, पता नहीं चलेगा, गर्मी के दिन आ जाएंगे, है ना, गर्मियों के समय गर्मी ज्यादा लगेगी, मार्च अप्रैल पता नहीं चलेगा कब पता चलेगा, मई जून सामने आके खड़ा हो जाएगा, जून में SSC JE निपट जाएगा, आरआरबी जेई भी आ जाएगा, एएलपी भी चला जाएगा, टेक्नीशियन भी चला जाएगा, सारी चीजें साल भर में हो जाएंगी। चॉइस आपकी है, ऐसे उठा के खाने का काम है, ठीक है। <coughs> चलिए आज हमारे हर क्वेश्चन अच्छे हैं इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। चलो भाई, पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी को कैसे डिक्रीज करें? तो कुछ नहीं यार, पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी को आपको डिक्रीज करना है तो बस कुल मिला के potentiometer is a voltage sensitivity का काम करता है, जो कि one upon I F S D के बराबर होता है। तो जितना ज्यादा करंट होगा ऑटोमेटिकली पोटेंशियोमीटर की सेंसिटिविटी क्या होने लगेगी, कम होने लग जाएगी, ठीक है। चलिए, repeatability and reproducibility are related to, किसी इंस्ट्रूमेंट का रिपीटेबिलिटी, बार बार रिपीट होना रीडिंग्स का, या किसी इंस्ट्रूमेंट की रीडिंग का बार बार रिप्रोड्यूस होना, ये बेसिकली किससे रिलेटेड है? इंस्ट्रूमेंट की एक्यूरेसी पे, इंस्ट्रूमेंट के प्रिसीजन पे, एक्यूरेसी प्रिसीजन दोनों पे, या इनमें से किसी पे भी नहीं। क्या बोला मैंने? Repeatability and reproducibility are related to, repeatability and reproducibility are related to. किसी इंस्ट्रूमेंट की रिपीटेबिलिटी और उसकी रिप्रोड्यूसेबिलिटी किस चीज से रिलेटेड है? ये रिलेटेड होती है बेटा इंस्ट्रूमेंट के प्रिसीजन से। कोई इंस्ट्रूमेंट कितना प्रिसाइज है, प्रिसाइज मतलब बार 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 एक ही वैल्यू उसकी आ रही है, उसको बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट का प्रिसाइज होना। एक इंस्ट्रूमेंट की वैल्यू बार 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 सेम आ रही है, उसको बोलते हैं, क्लियर, उसको बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट का प्रिसाइज होना। लेकिन एक इंस्ट्रूमेंट की का सटीकता आ रही है, उसको बोलते हैं इंस्ट्रूमेंट का क्या होना, एक्यूरेट होना, ठीक है। चलिए next, pressure coil of energy meter has, एक एनर्जी मीटर की प्रेशर कॉइल क्या होगी? एनर्जी मीटर का मतलब होता है विद्युत ऊर्जा मापी यंत्र, और एक विद्युत ऊर्जा मापी यंत्र के बारे में बात कर लेता हूं। इसकी कौन सी कॉइल पूछी है बेटा? प्रेशर। प्रेशर मतलब क्या होता है? वोल्टेज। और एक वोल्टेज कॉइल का मतलब क्या होता है? एक वोल्टेज कॉइल का सिंपल सा लेना देना है, एक वोल्टेज कॉइल का सिंपल सा लेना देना है। आप बोलोगे क्या लेना देना है?
एक वोल्टेज कॉइल का सिंपल सा लेना देना है कि इसके जो टर्न्स होते हैं वो वेरी फ्यू होते हैं, सॉरी नंबर ऑफ टर्न्स जो होते हैं मोर मैनी टर्न्स होते हैं और पतले वायर होते हैं। प्रेशर कॉइल यानी कि वोल्टेज कॉइल, इसको हम लोग current operated voltage operated coil बोलते हैं। इसमें नंबर ऑफ टर्न्स काफी पतले होते हैं और बहुत ही ज्यादा मात्रा में होते हैं। लेकिन एक करंट ऑपरेटेड कॉइल वो कॉइल होती है जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स कम होते हैं और मोटे वायर होते हैं। ठीक है, चलिए। Primary of instrument transformer is connected in, एक इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर बोला है और इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर कौन सा बोला है? Current transformer. तो बेटा एक करंट ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग किस में कनेक्ट होती है? करंट ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग इस तरीके की होती है। तो आप देख सकते हो ये करंट ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग है। प्राइमरी वाइंडिंग करंट ट्रांसफार्मर में मेनली कहां कनेक्ट होती है पता है? इधर से सीधा आपकी सप्लाई कनेक्टेड है जनरेटर, और इधर सीधा आपका लोड कनेक्टेड है। मतलब जितना हैवी करंट आपका फ्लो हो रहा है सप्लाई से लोड में जाने के लिए पूरा प्राइमरी वाइंडिंग से होता हुआ जाता है। और सेकेंडरी वाइंडिंग साइड वोल्टेज बहुत हाई होता है तो हम लोग एक एमीटर या रेजिस्टेंस लगा के छोड़ देते हैं। तो याद रखिएगा प्राइमरी जो एक करंट ट्रांसफार्मर की होती है वो लाइन के साथ सीरीज में कनेक्ट होती है। किसके साथ? एक हमारी लाइन जो होती है है ना, उसके साथ सीरीज में कनेक्ट होती है। From the given Lissajous pattern obtained while measuring the frequency using a C R O, the pattern will indicate the relationship vertical frequency is equals to one by two times of horizontal frequency. एक कैथोड रे ऑसिलोस्कोप का उपयोग कर आवृत्ति का मापन करते हुए प्राप्त हुए दिए गए लिसाजू प्रतिरूपों में से कौन सा प्रतिरूप वर्टिकल आवृत्ति इक्वल टू हॉरिजॉन्टल आवृत्ति बटा दो संबंध दर्शाता है? एवरीवन, और सेशन को एक बार दिल से सभी बच्चे लाइक करके हंड्रेड क्रॉस करेंगे फटाफट फास्ट, क्या बात। चलिए तो आप देखोगे बेटा कौन दर्शाता है। सबसे पहले इस वाले को देख लेते हैं, ठीक। आप देखोगे यहां पर कैसे निकालते हैं ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल फ्रीक्वेंसी। तो यार इसका फॉर्मूला बता देता हूं। Vertical frequency divided by horizontal frequency जो होता है वो basically horizontal tangency divided by vertical tangency होता है। सर ये टेंजेंसी क्या है? टेंजेंसी मतलब हॉरिजॉन्टली कितनी बार काटा और वर्टिकली वर्टिकली कितनी बार काटा। और याद रखना ये एक बटा दो के बराबर है आज के क्वेश्चन के हिसाब से। मतलब हॉरिजॉन्टल अगर एक बार काट रहा है तो वर्टिकल दो बार काट रहा है, सिंपल सा लॉजिक, ठीक है। चलिए जरा कटिंग फिटिंग देख लेते हैं इसकी। अब देख लेते हैं पहले वाले में। तो यार पहले वाले में तो मुझे लग रहा है जितनी बार हॉरिजॉन्टल काट रहा है उतनी बार वर्टिकल भी काट रहा है। देख लो अच्छे से, देख लो आप लोग, है ना, अच्छे से देख लो, जितनी बार हॉरिजॉन्टल कटिंग हो रही है उतनी बार वर्टिकल। ये वाले में देख लेते हैं, ये ये हमारा हॉरिजॉन्टल कटिंग है और ये हमारा वर्टिकल कटिंग है।
इस वाले में देख लेते हैं, ये हमारी हॉरिजॉन्टल कटिंग है और ये हमारी वर्टिकल कटिंग है। इस वाले में देख लेते हैं, ये हमारी हॉरिजॉन्टल कटिंग है और ये हमारी वर्टिकल कटिंग है। आप जरा देखते जाओ इन सारे के सारे लिसाजू पैटर्न्स के अंदर आपको एक कॉमन चीज दिखेगी। यहां पर वर्टिकली दो बार कटा है, हॉरिजॉन्टली भी दो बार ही कटा है, यानी कि ये भी दो ये भी दो। यहां पर बात करेंगे हॉरिजॉन्टली एक, हॉरिजॉन्टली दो और वर्टिकली एक, वर्टिकली दो, वर्टिकली तीन और वर्टिकली चार। तो इसका मतलब क्या हुआ, दूसरे वाले में हॉरिजॉन्टल दो बार आया, वर्टिकल चार बार आया, यानी कि एक बटा दो। तो मेरे हिसाब से तो भाई यही वाला आपका आंसर सही हो जाता है, यही वाला आपका आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आप बोलोगे कैसे, ये वाले में, ये वाला तो उल्टा चल रहा है, देखो हॉरिजॉन्टल एक, हॉरिजॉन्टल दो, हॉरिजॉन्टल तीन, हॉरिजॉन्टल चार, वर्टिकल एक, वर्टिकल दो। तो भाई हॉरिजॉन्टल कितने, चार, और वर्टिकल कितने, दो। तो भाई ये आंसर आपका दो आ रहा है, जो कि हो ही नहीं सकता। इस वाले को देख लेते हैं, एक हॉरिजॉन्टल, दो हॉरिजॉन्टल, तीन हॉरिजॉन्टल, चार हॉरिजॉन्टल, पांच हॉरिजॉन्टल, छह हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल कितने, छह, वर्टिकल कितने, एक और दो। तो वर्टिकल यहां पे कितने हैं, दो। ये भी आंसर नहीं हो सकता। The correct answer of this question is only and only, the correct answer of this question is only and only, only कौन, the correct answer of this question is only two. कहां गया भाई, बी वाला, third option is the correct. समझे? जो बच्चे लगा रहे थे ना तू, अरे तू मत लगाना, तू तू हो जाएगी। क्यों? ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, इसको बी बोला तो बी के हिसाब से तीन लगाना। चल, एक single phase energy meter operate करता है दो सौ वोल्ट पे पचास हर्ट्ज की सप्लाई के साथ, और आपको बोला जाता है क्या कि उसको लोड लगाया दस एम्पियर का दो घंटे के लिए, पॉइंट एट पावर फैक्टर है। मीटर जो लेता है वो अठारह सौ रिवॉल्यूशन लेता है, तो मीटर का कांस्टेंट कितना होगा? भाई आज सारे न्यूमेरिकल में लेके आया हूं मेजरमेंट्स के अंदर, इसीलिए आपके मन में ये भी आ सकता है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन कम हुए, लेकिन न्यूमेरिकल है भाई और आपको करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कि देखते से बता दोगे, है ना। चलिए मीटर कांस्टेंट निकालना है तो मीटर कांस्टेंट हमारा कितना होता है बेटा? मीटर कांस्टेंट होता है रेवोल्यूशन पर किलोवाट आवर। और और कॉपी पेन क्लास में लेकर के बैठा करो, ऐसा नहीं कि मुंह देख रहे हैं और चैट देख रहे हैं, उससे कभी सीख नहीं पाओगे ना। सीधी सी बात है, आप ही बताओ मुंह देखने से कुछ मिलेगा? नहीं मिलेगा ना। हाँ चलिए, तो अठारह सौ revolution divided by kilowatt hour. Kilowatt hour के लिए आपको बोला जा रहा है करंट और आपको बोला जा रहा है वोल्टेज, तो दो सौ इंटू this हो गया। अब डिवाइड बाय थाउजेंड कर दिया, इससे क्या मिला? किलोवाट। अब आवर की बात कर लेते हैं, आवर कितना अवेलेबल है? दो घंटे का है, दो घंटे का है। हम्म और पावर फैक्टर की बात कर लेते हैं, पावर फैक्टर कितना है? जीरो पॉइंट एट का। यहां से अगर हम देखने जाएं तो बेटा इससे ये हमारा कैंसिल हो जाता है, और जब इससे हमारा ये कैंसिल हो जाता है तो ये उठ के ऊपर चला जाता है, तो ये हो जाता है अट्ठारह हजार, और अट्ठारह हजार डिवाइडेड बाय आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, तो ये हमारा आ जाता है भाई बत्तीस। ठीक है, तो अट्ठारह हजार डिवाइडेड बाय बत्तीस के हिसाब से देख लीजिए कितना आंसर निकल के आता है, वही आपका आंसर हो जाएगा, है ना। अट्ठारह हजार डिवाइडेड बाय बत्तीस के हिसाब से देख लीजिए, वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कितना आता है ये?
कितना आ रहा है? मैं भी कर लेता हूं, आप भी कर लीजिए। अठारह हजार डिवाइडेड बाय बत्तीस, पांच सौ बासठ दशमलव पांच आता है क्या? Yes, the correct answer of this question. चलिए, D V M meter are example of which type of instrument. एक बेटा डीवीएम मीटर हमारे किस तरीके के इंस्ट्रूमेंट की कैटेगरी में आते हैं? हमारा जो डीवीएम डीवीएम टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये हमारे किस कैटेगरी के इंस्ट्रूमेंट की कैटेगरी में आते हैं? तो डीवीएम मतलब होता है बेटा डिजिटल वोल्ट मीटर्स, ठीक। और एक डिजिटल वोल्ट मीटर्स हमारे अपने आप में एक डिजिटल टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आते हैं। They are not integrating, they are not indicating and also they are not a recording, they are just a digital type, यानी कि डिजिटल वोल्ट मीटर्स। इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे एवरीवन। एक पचास एम्पियर का दो सौ तीस वोल्ट का बेटा मीटर है, जब हम उसको फुल लोड टेस्ट करते हैं तो इकसठ रेवोल्यूशन बनाता है सैंतीस सेकंड में, और नॉर्मली डिस्क की स्पीड पचास पांच सौ रेवोल्यूशन पर किलोवाट आवर है। तो आपको बताना है परसेंटेज एरर कितनी होगी, परसेंटेज एरर कितनी होगी। जल्दी करो, बहुत प्यारा सवाल, बहुत प्यारा सवाल है। और इसके बाद मेरी पांच बजे भी क्लास होती है, तो कृपया करके पांच बजे भी आइएगा। और आज testbook की तरफ से आपको दो गिफ्ट हैं, एक गिफ्ट तो मैं दूंगा और एक गिफ्ट और बताऊंगा। दूसरा गिफ्ट जो है वो ऐसा है, आप सबको पता है रेलवेज ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया और इसी वजह से डेडिकेटेड रेलवेज का हम लोगों ने एक चैनल क्रिएट किया है जो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यूट्यूब के लिए है, जहां पर रेलवे के हर एग्जाम की प्रिपरेशन होगी, चाहे वो आर आर बी ए एल पी हो या टेक्नीशियन हो, आर आर बी जे ई हो या सीनियर सेक्शन इंजीनियर, और भी जितने भी एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो ग्रुप डी हो, एन टी पी सी हो, इन सभी के बारे में इस पर्टिकुलर चैनल पर प्रिपरेशन होगी, क्योंकि वो डेडिकेटेड रेलवेज के लिए ही रहेगा। तो उसके बारे में कुछ बातें हैं जो मैं करूंगा, है ना, उसको मैं ऑर्गेनाइज करूंगा। तो आज सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि शाम को सात बजे उपस्थित रहिएगा। टेलीग्राम पे लिंक आपको शेयर हो जाएगी, दस पंद्रह मिनट का आपका समय लगेगा और आपको भी पता चल जाएगा कि हम एक्चुअली में आपके लिए आने इस साल में पूरा क्या करने वाले हैं, है ना। तो आपको भी एक आइडिया रहना चाहिए कि हम क्या करने वाले हैं, तब तो आपको भी पता चलेगा कि आप क्या करोगे, है ना। चलिए यहां देखेंगे तो सबसे पहले बेटा फॉर्मूला हमारा होता है नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन होता है बीटा के डब्ल्यू एच, और जब नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन हमारा बीटा के डब्ल्यू एच होता है तो यहां पर ध्यान रखिएगा it is called number of revolution. अब नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन होता है बीटा के डब्ल्यू एच, तो नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन कितना है वो हमको निकालना है। अब बीटा की बात करूंगा तो बीटा हमारे पास अवेलेबल है five hundred into kilowatt hour की बात कर लेते हैं। किलो वाट आवर की अगर मैं बात करूं तो किलो वाट आवर मेरा निकलेगा यहां से, किलो वाट यहां से निकलेगा, यस सर। बोलिए कितना किलो वाट आ जाएगा, ये आ जाएगा दो सौ तीस into ten divided by hours, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं मल्टीप्लाई करूं, क्लियर, मल्टीप्लाई करूं, पावर फैक्टर के बारे में कोई इंफॉर्मेशन है नहीं, ठीक है, बस घंटे के बारे में पता है, घंटे के बारे में इंफॉर्मेशन है, हाँ भाई, कितना सैंतीस सेकंड्स है। अब बेटा सैंतीस सेकंड्स जो होता है उसमें उसको मैं घंटे में कन्वर्ट करूंगा तो कैसे करूंगा, छत्तीस थर्टी सेवन सेकंड में डिवाइड बाय सिक्सटी करूंगा तो मिनट, डिवाइड बाय सिक्सटी करूंगा तो आवर्स निकल के आएगा। इस पूरे को जब मैं सॉल्व करने जाऊंगा तो आप देखो क्या मिलने वाला है, पांच सौ इंटू दो, ठीक, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक ठीक। अब आप देखेंगे ये कितना निकल के आ रहा है बेटा, ये आएगा आपका तेईस इंटू सैंतीस डिवाइडेड बाय कितना, छह छह छत्तीस, छत्तीस इंटू टू यानी कि बहत्तर। अब इस पूरे को आप सॉल्व करके मुझे बताइए अप्रोक्सीमेट कितने रेवोल्यूशन आ रहे हैं। इस पूरे को जब आप सॉल्व करोगे तो आपको पता चलेगा अप्रोक्सीमेट कितने रेवोल्यूशन आ रहे हैं। ये मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला लगा के निकाला कितने निकल के आ रहे हैं। तो तेईस इंटू अगर हम बात करें सैंतीस, तो डिवाइडेड बाय अगर मैं करूं बहत्तर तो ये ये कितना निकल के आ रहा है भाई, कुछ तो गड़बड़ हो गई क्या, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन कितना आया इतना, अच्छा मेरे से गड़बड़ क्या हुई इधर देखते हैं। यहाँ पे बेटा ये दस नहीं था पचास था, है ना, ये पचास था, ये पचास एम्पियर, ठीक है। चलिए तो तेईस इंटू सैंतीस इंटू पांच भी करना है। चलिए तो तेईस इंटू सैंतीस इंटू पांच, तेईस इंटू सैंतीस इंटू पांच डिवाइडेड बाय बहत्तर, ये बेसिकली कितना निकल के आएगा बेटा, fifty nine point zero nine ये आएगा। लेकिन वो वास्तविकता में बना कितना रहा है, इकसठ। तो अगर मैं इस इंस्ट्रूमेंट को यूज करता हूं जिसका इतना टाइम, जिसका इतना बीटा है, जिसपे इतना लोड लगा है, तो कायदे से उसको बनाना चाहिए थे उनसठ, लेकिन बना कितना रहा है इकसठ। ये तो भाई खर्चा ज्यादा हो गया हमारा, बिजली का बिल ज्यादा आएगा भाई। आपके घर में आपके लोड के हिसाब से, आपके घर में आपके लोड के हिसाब से इतने रिवॉल्यूशन होने थे, इतनी बार डिस्क घूमनी थी, लेकिन वो घूम कितनी बार गई, इकसठ बार। तो दो एक्स्ट्रा रिवॉल्यूशन आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? हाँ, तो एरर आएगी, बस तो एरर निकाल दीजिए। क्या होती है परसेंटेज एरर? परसेंटेज एरर होता है measured value minus true value divided by true value. तो मेजर्ड इतना आ रहा है, हाँ तो कर दो, आना इतना था, okay, divided by fifty nine point zero nine, बस को सॉल्व कर लो, कितना निकल के आ जाएगा, कर लीजिए सॉल्व, कितना आता कितना आता है आपके हिसाब से आंसर, तीन दशमलव दो ये आता है क्या, चेक कर लीजिएगा, तीन परसेंट आता है कि नहीं। चलिए ये क्वेश्चन लीजिए, आज का होमवर्क क्वेश्चन आप लोगों को मैं प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। ये हमारा आज का होमवर्क क्वेश्चन है, इसको मैं आपके सामने प्रोवाइड कर रहा हूं। और इसके अलावा अगर आपसे बात करूं तो एक चीज और इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो कि आज बताना चाहता हूं कि गाइज आज आप लोगों को हमने एक बहुत ही प्यारा गिफ्ट दिया हुआ है। और जब बहुत ही प्यारा गिफ्ट ये है कि पूरे ae je electrical के सब्सक्रिप्शन की अगर मैं बात करूं तो पूरे ae je electrical के सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट को बहुत ही कम कर दिया है। आप देखोगे तो पता चलेगा, और ये आपके लिए क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको बता देता हूं। जो बच्चा सीरियस एस्पायरेंट है, जो बच्चे को लगता है कि सीरियसली तैयारी कैसे करी जाती है, वो बच्चा मेरी बात सुनिएगा। किसी को लगता है कि सीरियसली तैयारी तो कुछ होता ही नहीं है, तैयारी तो तैयारी होती है, तो वो लीव कर सकता है। लेकिन एक सीरियस तैयारी क्या होती है वो बता देता हूं।
As a student आपके मन में केवल दो लाइफ की चीजें होनी चाहिए। पहली चीजें आपके मन में ये होनी चाहिए कि भाई मुझे एनी how दो हज़ार चौबीस में एग्जाम क्रैक करना है। सेशन को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो के नीचे जब आप डिस्क्रिप्शन में आओगे, ये वो ae je electrical की लिंक है जिसपे जिसको लाखों बच्चों ने आज तक अपनी तैयारी करी और लाखों बच्चे पढ़ रहे हैं। एक ऐसा सब्सक्रिप्शन जो आपके हर एग्जाम के लिए सफिशिएंट होता है, आपको अलग अलग बार बार नहीं परचेस करना होता, उसी को बोलते हैं इंडिया में ae je electrical का सब्सक्रिप्शन। यहां अगर मैं बात करता हूं तो ये ssc je का लाइव बैच चालू हुआ है अभी रिसेंटली, आरआरबी जेई का भी बैच चालू हो चुका है रिसेंटली, टेक नॉन टेक दोनों। साथ में आप लोगों को इंडिया के अदर ae JEE exams के लिए सफलता फाउंडेशन बैच आप लोग के लिए प्रोवाइड कर दिया गया है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं, मेरी पर्सनल मेंटरशिप के साथ सारे टीचर्स यहाँ पे इंक्लूडेड हैं। साथ ही साथ में हर एग्जाम की टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है। और साथ ही साथ में सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसकी प्राइस सैंतालीस सौ यानी फोर्टी सेवन हंड्रेड होती है, लेकिन आज छह महीने में ये सिर्फ थ्री सिक्स नाइन फाइव के आसपास है। और जब छह महीने में ये सिर्फ थ्री सिक्स नाइन फाइव है तो ये प्राइस भी इसकी आपकी कम होकर के सिर्फ थर्टी टू हंड्रेड हो जाती है अगर आप यहाँ पर testbook का एक यूनिवर्सल कूपन कोड जिसको बोलते हैं मोहित के अप्लाई करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये प्राइस जो आपकी है वो थर्टी टू हंड्रेड हो जाती है, जो कि अपने आप में सबसे रीजनेबल प्राइस है। इसके अलावा अभी हम फिर मिलने वाले हैं शाम को पांच बजे। पांच बजे हमारी एक और क्लास होती है इंडिया के अदर ae JEE exams के लिए जो हमारे रिसेंट में लाइनअप में होते हैं। चलिए, so thank you very much, bye bye, take care and love you.